हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे L T Foods Ltd से रिलेटेड। इसके आज Q2 के रिजल्ट आए हैं, किस तरीके के इसके Q2 के रिजल्ट हैं, क्या ये शेयर को लेना चाहिए या बेचना चाहिए, उस सभी चीज़ों से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, ये शेयर मेरे पास नहीं है, ठीक है, और शायद आगे मैं खरीद भी सकता हूँ, नहीं भी खरीद सकता, तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ओके। और बाकी हम बात करें, वीडियो में आगे बढ़ेंगे, देखेंगे क्या आपको लेना चाहिए, रखना चाहिए, बेचना चाहिए, उससे रिलेटेड भी हम यहाँ पर थोड़ा सा एक एनालिसिस करते हुए नजर आएँगे। तो वीडियो अच्छी लगेगी तो आप लाइक COMMENT SHARE जरूर करिएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। BUYING-SELLING की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और चीज़ों को क्या है आपको सीखना है। तो सीखने के लिए क्या कर सकते हो, सबसे पहले आप यहाँ पर हमारी वीडियोज देख सकते हो। वीडियोस में यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी बताई जाती है कि किस तरीके से यहाँ पर चीज़ें आपको एनालाइज करनी है, ठीक है। और फिर उसके बाद बट अगर बारीकियाँ सीखनी है कि किस तरीके से आप यहाँ पर बारीकियाँ सीख के चीज़ों को यहाँ पर देख सकते हो, तो आप क्या कर सकते हो, आप हमारे इस कोर्स को, जो कि यहाँ पर बेसिक्स टू एडवांस यहाँ पर पूरा का पूरा कोर्स कराया जाता है, ठीक है। बीस हज़ार रुपये हम यहाँ पर जरूर लेते हैं, बट बीस हज़ार रुपये में ऐसी नॉलेज देते हुए नजर आते हैं जो शायद आपको ना तो यूट्यूब पे और ना ही कोई यहाँ पर जो आपको आ, क्या कहूँ मैं उनके बारे में कि जो आपको सिखाते हुए नजर नहीं आते, केवल पैसे लेते हुए नजर आते हैं। ओके, थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online notes double eight six zero five four zero five zero one और eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, कौन से स्टॉक लेना है, कौन सा स्टॉक बेचना है और किस तरीके से देखना है, तो यहाँ पर आप कर सकते हैं। बाकी अगर इन नंबरों पे आप हमसे कांटेक्ट करके और भी बहुत सारी बातें यहाँ पर कर सकते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले BUYING-SELLING की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, इस चीज़ को याद रखिएगा। एजुकेशनल पर्पज से ये वीडियो बनाई जा रही है। एल टी फूड की बात करें तो एल टी फूड आपने DAAWAT जो राइस आपने खाए होंगे, राइस में यहाँ पर दो चार कंपनियां ही यहाँ पर फेमस है, जैसे के आर बी एल अगर हम बात करें या फिर दूसरी हम बात करें मिष्टान फूड, और इसकी बात करें एल टी फूड। तो एल टी फूड जैसे कि DAAWAT के नाम से इनके राइस आते हुए दिखाई देते हैं। आप इनके ब्रांड देखेंगे तो DAAWAT के नाम से है, रॉयल के नाम से है, DAAWAT ब्राउन राइस है, इको लाइफ के नाम से है, देवाया के नाम से है, करी करी कारी कारी के नाम से इनके प्रोडक्ट्स यहाँ पर आते हुए दिखाई देते हैं। और अच्छे यहाँ पर ये इनका ब्रांड है, अच्छा खासा यहाँ पर अगर हम देखें तो इनके प्रोडक्ट्स सेल होते हुए नजर आते हैं। इंडिया में ही नहीं, आउटसाइड इंडिया ये एक्सपोर्ट भी करते हुए नजर आते हैं। तो ओवरऑल हम देखें तो अच्छी खासी यहाँ पर कंपनी नजर आती है। नाइनटीन एटीज़ में यहाँ पर इनकॉर्पोरेट हुई थी और यहाँ पर milling, processing and marketing of branded and non branded, हम बात करें बासमती राइस जो कि इनके DAAWAT और ये अलग-अलग नाम से यहाँ पर आते हैं। इसके अलावा और भी नॉन ब्रांडेड आइटम है। मीन्स क्या कि ये यहाँ पर से एक्सपोर्ट करते हैं और एक्सपोर्ट करके जैसे कि हम बात करें कतर या दूसरी जो कंट्रीज है, है ना, ईरान वगैरह यहाँ पर भेजते हैं और फिर वहाँ पर उन्हीं वो अपना लेबल लगा के भेज देते हैं।
तो उस तरीके से यहाँ पर डोमेस्टिक और इंटरनेशनल यहाँ पर ये प्रोडक्ट है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं research and develop to add value to the rice and rice for food products ये है ना। तो अच्छे खासा इनका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है। ब्रांड यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्रांड हमने यहाँ पर बातें कर ही ली है। अच्छी खासी रेवेन्यू आती हुई दिखाई देती है अलग अलग चीज़ से। यूएस से लगभग थर्टी सिक्स परसेंट, इंडिया से थर्टी टू, यूरोप से एटीन परसेंट, मिडिल ईस्ट से six percent and rest of the world से आठ परसेंट यहाँ पर है। इसके अलावा देखिए एल टी फूड्स ने एक गोल्डन स्टार ट्रेडिंग में यहाँ पर हम बात करें फिफ्टी वन परसेंट का स्टेक भी लिया है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं three times bigger and Basmati golden star is one of the strongest brand in the jasmine rice market में हम बात करें है। तो अगर हम बात करें कंपनी की तो कंपनी कैसी नजर आती है? कंपनी काफ़ी बेहतरीन नजर आती है। देखिए यहाँ पर DAAWAT से रिलेटेड यहाँ पर दे रखे हैं इनके प्रोडक्ट्स, आप देख सकते हैं अलग अलग तरीके के इनके प्रोडक्ट्स है, ठीक है। और होप आप सबने यहाँ पर इनके प्रोडक्ट्स यूज भी किए होंगे, ठीक है ना। आप इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनके जितने भी ये प्रोडक्ट्स हैं ये सारे के सारे इनके प्रोडक्ट्स हैं। बात करें यहाँ पर आगे, ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा फाइनेंशियल्स देख लेते हैं और आज के रिजल्ट से रिलेटेड देख लेते हैं। तो मार्केट कैप की बात करें पाँच हज़ार छः सौ चौंतीस करोड़ रुपए की मार्केट कैप है। तो सबसे पहले हमारे चैनल का नाम है I am Smallcap Investor. तो अगेन ये एक स्मॉल कैप शेयर है, दस का पी है, इंडस्ट्री का पी फोर्टी थ्री का है, तो काफ़ी सस्ता नजर आता है, ठीक है। बट याद रखिएगा पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, मैं हमेशा आपको बताता हूँ। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक है बट अच्छी नहीं है, इस चीज़ को याद रखिए। दो सौ पच्चीस की इंट्रेंसिक वैल्यू है, एक सौ बासठ रुपये पे शेयर चल रहा है, यहाँ से यहाँ भागा, ठीक है, तब भी आपके पैसे अच्छे खासे बन जाएंगे। वन नाइन्टी फोर का इसने फिफ्टी टू वीक हाई लगाया है, थर्टी टू परसेंट का डेट है, किसी तरीके की यहाँ पर प्लेजिंग नहीं है। मैक्सियन चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैक्सियन चार्ट पैटर्न आप देख सकते हैं किस तरीके से है, ठीक है ना। अपसाइड जरूर दिखाई दी है बट बीच में स्मॉल कैप है, तो जब भागता है तो भागता है, जब गिरता है तो उसी तरीके से गिरता हुआ भी नजर आता है। आप यहाँ पर देखोगे और चीजों को तो यहाँ पर आपको पता चलेगी कि दो हज-, यहाँ पर आज के जो रिजल्ट आए हैं उन्नीस सौ अठहत्तर करोड़ रुपए के आसपास की यहाँ पर सेल्स होती दिखाई दी है, जो कि क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस पर अच्छी है। As well as operating profit की बात करें तो दो सौ चालीस करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस पे अच्छा है। एज वेल एज यहाँ पर देखेंगे मार्जिन, तो जहाँ पर दस परसेंट के मार्जिन थे वहाँ पर बारह परसेंट के मार्जिन है, ये भी यहाँ पर अच्छा नजर आता है। और कंपनी ने highest ever net profit as well as EPS दिखाया है। तो कंपनी यहाँ पर किस तरीके के रिजल्ट पेश करे है, काफी बेहतरीन यहाँ पर रिजल्ट पेश करती हुई नजर आई है, सेल्स बढ़ती हुई नजर आई है, प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ईपीएस सब बढ़ता हुआ नजर आया है और अच्छा यहाँ पर नजर आया है। इसके अलावा बात करें ईयरली परफॉर्मेंस की, ईयरली परफॉर्मेंस भी कंपनी की यहाँ पर काफी अच्छी है, जहाँ पर दो हज़ार बारह में एक करोड़ का घाटा किया था, आज पाँच, हम बात करें पिछले बारह महीने पाँच सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का प्रॉफिट करती हुई नजर आई है।
रिजर्व्स कंपनी के अच्छे खासे तीन हज़ार करोड़ के रिजर्व्स है। बोरोइंग कंपनी की कम होती हुई नज़र आ रही है, जो कि अच्छी बात है, ठीक है ना। इसका फ़ायदा कैसे होता हुआ नज़र आएगा? इसका फ़ायदा होता हुआ दिखाई देगा कि यहाँ पर कंपनी को 26-27 करोड़ का यहाँ पर इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा था, अब थोड़ा सा कम करना पड़ रहा है। इसके अलावा हम यहाँ पर देखें वर्किंग प्रोग्रेस में 102 करोड़ रुपए खर्च कर रखे हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आगे चल के दोबारा यहाँ पर इनकी रेवेन्यू और सब चीज़ में यहाँ पर बढ़ोतरी होती हुई नज़र आ सकती है। 146 का कैश पड़ा हुआ है, पॉजिटिव हमेशा कैश फ्लो रहा है, ये अच्छी बात है। इसके अलावा आप यहाँ पर देखोगे तो प्रमोटर्स के पास 51 परसेंट के शेयर है, एज इट इज बने हुए हैं पिछले यहाँ पर बात करें इस फाइनेंशियल ईयर में, बट इससे पहले बेचा था बट उसे छोड़ देते हैं। बात करें यहाँ पर एफ की, तो एफ ने यहाँ पर अपनी हिस्सेदारी एक परसेंट से छह परसेंट बढ़ा दी है, ये एक अच्छी बात है, ठीक है ना। यहाँ पर हम बात करें डी की, तो डी भी लगातार अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहा है और सबसे अच्छी बात यह है कि पब्लिक के पास से शेयर यहाँ पर जाते हुए नजर आ रहे हैं। फोर्टी से 39 हुए, 39 से 37 हुए। 37 में भी आप देखोगे सैलिक इंटरनेशनल ने 9 percent as well as Mukul Mahavir Agarwal sir के बाद 1 परसेंट की होल्डिंग है। तो बात करें तो 10 परसेंट के आसपास की होल्डिंग तो यहीं पर ही होगी, तो लगभग 27 परसेंट के शेयर यहाँ पर क्या है मार्केट में लिस्ट है। बाकी सारे के सारे शेयर यहाँ पर अच्छी होल्डिंग के पास है। सितंबर में डायरेक्टर की बात करें उनकी फैमिली के आसपास या फिर रिलेटिव्स ने, उन्होंने यहाँ पर 169 इसी एवरेज प्राइस के आसपास के 14 लाख के यहाँ पर शेयर बाई करे तो उन्होंने बाई करे तो शायद कुछ होता हुआ नजर आता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पर हम बात करें 27 अक्टूबर, मतलब क्या दो तीन दिन पहले, ठीक है, ब्राइट मेटल रिफाइनरी ने 19 लाख, ठीक है, तीस हजार शेयर, सॉरी ये तो दो हजार बाईस की बात हो रही है, एक साल पहले इन्होंने 133 के हिसाब से यहाँ पर बाई किए थे। अब बात करते हैं यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड, चार्ट में क्या दिखाई देता है, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, ताकि हमारी अप्रोच ज़्यादा से ज़्यादा हो सके और हम आपके लिए बेहतर से बेहतर काम करके यहाँ पर आपके सामने पेश कर सके, ठीक है ना। और यहाँ पर बहुत जल्दी हम लाइसेंस भी लेने वाले हैं सेबी से, ठीक है, उसका प्रोसीजर थोड़ा सा एजुकेशन वगैरह देख रहे हैं क्या है, फिर उसके बाद हम रजिस्टर्ड भी हो जाएँगे एक बार, थोड़ा सा टाइम लगेगा। इसके अलावा अगर आप चाहते हो कोर्स को ज्वाइन करना तो आप यहाँ पर कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, हमसे बात करना चाहते हैं तो इन नंबरों पर बात कर सकते हैं। आइए वीडियो में यहाँ पर बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड। चार्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखिएगा ये डेली चार्ट है, ठीक है। आज रिजल्ट आया, रिजल्ट आने के बाद क्या हुआ, ये शेयर भागता हुआ नजर आया और इसने आज 177 का हाई लगाता हुआ दिखाई दिया। बट आज इसने सारी की सारी यहाँ पर जितने भी यहाँ पर थे इसके रिटर्न वो सारे के सारे यहाँ पर गिव अप करता हुआ नजर आया, जो कि एक नेगेटिव बात मैं कहूँगा। बट कंपनी फाइनेंशियली काफी स्ट्रांग नजर आती है, एक लेवल था उस लेवल को भी तोड़ा है, बट एक लेवल और था उसको सपोर्ट लेता हुआ नजर आया है। मुझे लगता है थोड़ी बहुत गिरावट अगर हो सकती है तो हो जाएगी, 142 के आसपास तक हो, आ सकती है चीजें, ठीक है। और अगर आती है यहाँ पर तो मुझे लगता है बड़ी कम रिस्क में आपको यहाँ पर ये शेयर मिलता हुआ नजर आएगा और बड़े अच्छे लेवल पे मिलता हुआ नजर आएगा। तो सबसे पहले बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, सीखना है। तो यहाँ पर हम देखें यहाँ पर शेयर में थोड़ी बहुत गिरावट हो सकती है और नीचे मिले तो और अच्छा ये शेयर होता हुआ दिखाई देगा। अगर किसी के पास है तो यहाँ पर शायद वो बाय ऑन डिप्स की रणनीति भी अपना सकता है थोड़ी बहुत, ठीक है ना। तेजी कहाँ से होगी? तेजी की बात करूँ तो तेजी यहाँ पर होती हुई नजर आएगी जब ये शेयर 193 जो एक लेवल है इसके ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा। इसके ऊपर जैसे ही ये शेयर जाएगा, ठीक है, इसमें एक तेजी होती हुई नजर आएगी जो इससे ऊपर की तरफ लेके जाएगी। बट अभी क्या है, ये एक कंसोलिडेशन में जाता हुआ नजर आ रहा है, थोड़ा सा यहाँ पर शायद हो सकता है कंसोलिडेशन हो, बट जिस दिन ये शेयर यहाँ से निकलेगा तो सबसे पहले जो 222 के टारगेट थे ना, 222 के आसपास के टारगेट बनते हुए नजर आएंगे। और फिर अगर मैं बात करूं तो ये चीजें रुकने नहीं वाली है, ये चीजें एक आपको और अच्छे यहाँ पर टारगेट देती हुई नजर आएगी। और शायद अगर मैं यहाँ पर दे-, देखूं तो आपको ये टारगेट कहाँ तक नजर आते हुए दिखाई दे सकते हैं। आपको ये जो टारगेट है आने वाले टाइम में ये शेयर आपको चार सौ साढ़े चार सौ भी अगर, अ, दो तीन साल बाद दिखाई दे, ठीक है, अ, टाइम की मैं यहाँ पर बोलूँगा नहीं और ना ही कुछ, मैं जस्ट एक इमेजिन करके चल रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो अगर चीज़ें अच्छी रही, फंडामेंटली अच्छी रही, तो अगर यहाँ से निकलेगी तो आपने देखा ही है कि किस तरीके से चीज़ें रन अप करती हुई नजर आती है। कुछ ही टाइम में यहाँ पर शेयर डबल और ट्रिपल होते हैं, तो उसी तरीके से ये शेयर भी बिहेव करके दिखा सकता है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, चीज़ों को बस क्या है आपको सीखना है, समझना है कि किस तरीके से यहाँ पर चीज़ें चलती हुई नजर आ रही है, कब यहाँ पर लेना है, कब यहाँ पर बेचना है। अभी ये टेक्निकली वीक नजर आता है, फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग है, बट चीज़ों को थोड़ा सा आ, एक रेंज में आएगी, कंसोलिडेशन हो जाएगा, तब आप बाइंग करेंगे तो यहाँ पर पैसे बनते हुए नजर आ सकते हैं। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है, लाइक कमेंट शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं इन नंबरों पे कोर्स ज्वाइन करें जिसमें आप बारीकियां सीख सकते हैं, जहां पर मैं अभी यहाँ पर जो बोल नहीं पा रहा हूँ वो शायद मैं इस कोर्स में आपको बताता हुआ नजर आऊंगा कि एग्जैक्टली किस तरीके से आपको चार्ट को देखना है। So thank you so much, God bless.